Bigg Boss season 16 को रिजेक्ट करने वालों की लिस्ट में अर्जुन बिजलानी का नाम भी शामिल था दोस्तों। उन्होंने मना कर दिया था कि वो इस सीजन का भी हिस्सा नहीं बनने वाले हैं। एंड सिर्फ इसी सीजन के लिए नहीं, उन्हें पहले भी bigg boss के लिए अप्रोच किया जा चुका है। लेकिन दोस्तों वो bigg boss के घर में आए ना आए, लेकिन इस वक्त bigg boss के घर में जो कुछ भी हो रहा है उस पर वो काफी ज्यादा भड़के जरूर हैं। चलिए आइए बात करते हैं अर्जुन बिजलानी ने क्या कुछ कहा है। स्वागत है आप सभी का bollywood spy में, मैं हूं अदिति शर्मा। तो दोस्तों अर्जुन बिजलानी ने मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं कल का प्रोमो देख लिया है और उसे देखने के बाद उनका गुस्सा जो है वो फूटा है। और क्या कुछ उन्होंने लिखा है कि मैं जो है मतलब इन लोगों को देखकर काफी ज्यादा हैरान हूं, ये टीवी एक्ट्रेस है, ये तो टीवी एक्टर है, इस तरीके के जो कमेंट्स पास किए जा रहे हैं तो ये बहुत ही बेकार चीज है। आगे उन्होंने लिखा है कि सबसे फनीएस्ट पार्ट ये है कि जिस प्लेटफॉर्म पर वो खड़े हैं, मतलब वो खुद भी टीवी में ही है और उसी को गाली दे रहे हैं। तो यहाँ पर टेलीविजन अगर आपको नहीं पसंद इतना, अगर आपको इतनी प्रॉब्लम है टीवी से, तो फिर आप यहाँ पर आए ही क्यों हैं। जी हाँ, मतलब बहुत ही बढ़िया बात कही कि इस प्लेटफॉर्म पर आप हैं ही क्यों जब आपको इतनी प्रॉब्लम है। तो क्या है, एक टीवी एक्ट्रेस है, ये भी मैं आपको बताऊंगी कि किसके लिए ये इनडायरेक्टली कहा है। आगे अर्जुन बिजलानी ने लिखा है टीवी बिग है, था और रहेगा। जी हाँ, हर प्लेटफॉर्म जो है वो अपने आप में बड़ा होता है दोस्तों, और टीवी भी, टीवी इंडस्ट्री भी कोई छोटी मोटी इंडस्ट्री नहीं है। अब बात करें कि किसके लिए इनडायरेक्टली जो है अर्जुन बिजलानी ने ये सीख दी है, तो मान्या जो कि कल आपको फटती नजर आई, और ये एक बार नहीं है, वो बार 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 उन्होंने सुम्बुल के लिए भी ये बोला, इसने क्या स्ट्रगल की है, टीवी एक्ट्रेस है, मैंने ही स्ट्रगल की है, मैं ही सब कुछ कर रही हूँ। हालांकि salman khan ने इस, अ, मुद्दे पर जो है अपनी राय दे दी है कि भैया ये इसको अपना ही है, मतलब मैं ही बड़ी, बाकी सब तो भंगार है। आप सभी को क्या है दोस्तों इस बारे में कहना, अर्जुन बिजलानी की बात आपको कैसी लगी कमेंट्स में बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।